हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel ansh study guru में। दोस्तों, जैसे कि पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था तुल्यकालिक मोटर के बारे में और तुल्यकालिक मोटर के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। तो अब इस चैप्टर में आप इसमें बात करेंगे, इस वीडियो में बात करेंगे तुल्यकालिक गति और इससे जो आधारित दो चार क्वेश्चंस आते हैं या उसके बारे में और बताऊंगा। रोटर स्लिप के बारे में, परसेंटेज स्लिप के बारे में सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जिससे कि जो क्वेश्चंस आते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आते हैं, लेकिन आपको लगाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी अगर आपको ये सब चीज़ें पता होगी। तो चलिए फटाफट देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं तुल्यांकित गति किसे कहते हैं। जिस घूर्णीय गति पर किसी थ्री फेज प्रेरण मोटर के स्टेटर का चुंबकीय क्षेत्र गतिमान होता है वह उसकी तुल्यकालिक गति कहलाता है। जिस घूर्णीय गति किसी थ्री फेज प्रेरण मोटर के स्टेटर का चुंबकीय क्षेत्र, यानी कि स्टेटर का जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो गतिमान होता है और उसका तुल्यकालिक गति वही कहलाता है। इसका मान सप्लाई की फ्रीक्वेंसी तथा स्टेटर की पोल संख्या पर निर्भर करता है। इसका जो मान होता है, इसकी जो वैल्यू होती है वो किस पर निर्भर करती है, फ्रीक्वेंसी पर होती है और पोल की संख्या पर होती है। जैसे कि देख रहे हैं एन इक्वल टू एक सौ बीस गुणे एफ अपांग पी। अब एक सौ बीस के क्या है, प्रत्येक जो प्रत्येक जो बाइंडिंग होती है, तीन तीनों वाइंडिंग होती है, उन तीनों वाइंडिंग के वाइंडिंग के अंतर जो होता है, बीच में जो अंतर होता है एक सौ बीस डिग्री का होता है, तो वो हमारा एक सौ बीस ही है। ठीक है, एन एस एन एस का मतलब होता है स्टेटर की तुल्यांकी गति आरपीएम में निकालना होता है, और एफ हमारी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी और पी रोटर की पोल की संख्या। अब बात आती है रोटर स्लिप की। रोटर स्लिप क्या होता है? रोटर की घूर्णीय गति सदैव स्टेटर के चुंबकीय क्षेत्र की घूर्णीय दिशा में होती है, यानी कि रोटर जो है घूर्णीय गति की दिशा स्टेटर के चुंबकीय क्षेत्र के घूर्णीय दिशा में होती है, परंतु इसका मान जो होता है स्टेटर के तुल्यांकी गति से सदैव कम होता है। यह आवश्यक भी है क्योंकि दोनों घूर्णीय गति समान होने पर उनकी सापेक्ष गति जो रिलेटिव मोटर मोशन होता है वह शून्य हो जाती है। रोटर चालकों में विद्युत वाहक बल पैदा होगा और ना ही रोटर में टार्क पैदा होगी। अंशीय स्लिप के बारे में जानते हैं। जैसे कि अंशीय स्लिप के आधारित पर भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, कि आपको कुछ दे दिया जाता है इस पर आधारित क्वेश्चंस और उस पर पूछ लिया जाता है अंशीय स्लिप कैसे निकालते हैं। तो अंशीय स्लिप जब जब स्लिप को तुल्यांकी गति के अंश के रूप में व्यक्त किया जाता है तो वह हमारा क्या अंशीय स्लिप कहलाता है। S equal to N S minus N R upon N S. ठीक है, अब एस क्या है, एस हमारा अंशीय स्लिप है आरपीएम में, और एन एस क्या है, तुल्यांकी गति आरपीएम में है, और एन आर क्या है, रोटर की गति आरपीएम में। अब प्रतिशत स्लिप के बारे में जानेंगे। प्रतिशत स्लिप, जब स्लिप को प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है तो वह हमारा क्या प्रतिशत स्लिप कहलाती है। अब प्रतिशत प्रतिशत स्लिप निकालते कैसे हैं, अब प्रतिशत देख रहे हैं, जैसे कि ये लिखा हुआ है, ये आप देख रहे हैं जैसे ये लिखा हुआ है। अब S equal to N S minus N R अपांग एन एस गुणे सौ या इंटू सौ। अब ये हमारा क्या परसेंटेज के लिए निकालने के लिए है, सौ से भाग देना, सौ से गुणा करना है। ठीक है, अब रोटर की फ्रीक्वेंसी, रोटर चालकों में विद्युत वाहक बल रोटर वोल्टेज कहलाता है। रोटर जैसे जो हमारा रोटर होता है उसमें जब हमारा विद्युत प्रेरित चालक प्रेरित होते हैं तो वह विद्युत विद्युत रोटर विद्युत वाहक बल रोटर वोल्टेज कहलाता है। इस रोटर वोल्टेज की फ्रीक्वेंसी और रोटर की फ्रीक्वेंसी कहलाती है। जो रोटर की वोल्टेज होती है और इस रोटर की वोल्टेज की जो फ्रीक्वेंसी होती है वही हमारा क्या रोटर फ्रीक्वेंसी होती है। अब रोटर फ्रीक्वेंसी अगर हमको निकालना होगा, किसी भी क्वेश्चन में पूछ लिया रोटर की फ्रीक्वेंसी ज्ञात करना है तो कैसे करेंगे, ये चीज़ जानिए। अब जैसे यहाँ रोटर फ्रीक्वेंसी इक्वल टू अंशीय स्लिप गुणे अंशीय slip into stator stator frequency F R equal to S F. S हमारा क्या है, अंशीय स्लिप है, और एफ क्या है हमारा स्टेटर की फ्रीक्वेंसी है हर्ट्ज में, ठीक है। पहला उदाहरण आप देख रहे हैं, यदि 400 वोल्ट 3 फेज 8 पोल 50 हर्ट्ज स्क्वायरल फेज मोटर के पूर्ण लोड पर घूर्णीय गति 420 आरपीएम हो तो हमें ज्ञात क्या करना है, तुल्यांक की गति ज्ञात करना है और प्रतिशत शिल्प लोड पर और प्रतिशत शिल्प स्टार्टिंग के समय, रोटर की फ्रीक्वेंसी लोड पर, रोटर की फ्रीक्वेंसी स्टार्टिंग के समय, इतना सब ज्ञात करना है। हमें क्या ज्ञात करना है, तुल्यांक की गति। तुल्यांक की गति का सूत्र जैसे कि मैंने आपको बता दिया है, प्रतिशत शिल्प का लोड ये भी मैं सूत्र बताया, और प्रतिशत प्रतिशत शिल्प स्टार्टिंग के समय कैसे निकालेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये मैं पहले आपको ये निकाल के बता देता हूँ, उसके बाद और भी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए चलिए देखते हैं कैसे लगाना है। तो जैसा कि दोस्तों हमारे क्वेश्चन में जो दिया था, हमारा क्वेश्चन में दिया था क्या क्या दिया था ये चीज़ हम जान लेते हैं। जैसे सप्लाई, हमारी सप्लाई वोल्टेज दी गई थी, सप्लाई वोल्टेज हमारा कितना था 400 वोल्ट, ठीक है। और पोल की संख्या कितनी थी, पोल की संख्या, पोल की संख्या कितना था 8, और फ्रीक्वेंसी कितनी थी, फ्रीक्वेंसी यानी कि एफ फ्रीक्वेंसी मान लेते हैं कितना था 50 हर्ट्ज, ठीक है। अब उसकी लोड कितना था, लोड घूर्णन की गति एन कितना था, एन हमारा ही घूर्णन की गति होती है ना 720 आरपीएम। अब ये हमारा क्या हो गया, पोल की संख्या ये पी हो गया, और ये हमारा वोल्टेज हो गया, और ये हमारा एफ, एफ हमारा क्या फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी, और एन हमारा क्या है, लोड पर घूर्णन, घूर्णन गति, लोड पर क्या है घूर्णन गति, ठीक है। अब सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे तुल्यकालिक गति, गति हमको ज्ञात करना है। तो इसका सूत्र जैसा कि हम जानते हैं N S equal to one एक सौ बीस गुणे एफ अपांक पी, ये होता है। तो इसी सूत्र पे इसको हमको रख देना है। अब, अब 120 गुणे एफ फ्रीक्वेंसी कितनी है 50 हर्ट्ज, और पी कितना हमारा 8 पोल्स। अब इसको काट देना है, ठीक है। तो कैसे काटेंगे ये चीज़ आप बता देता हूं मैं।
दो चौका आठ और दो छक्का बारह, साठ आ गया। दो दूनी चार, दो तिहाई छः, ठीक है, तीन आ गया। इसको काट दें, दो एक के दो पंद्रह। अब इसको हम गुणा करके देख लेते हैं, पंद्रह जीरो जीरो और पंद्रह पचे पचहत्तर, हमारा कितना आ गया आरपीएम, हमारा कितना आया 750 आरपीएम आ गया, 750 आरपीएम आ गया। तो अब हम क्या ज्ञात करेंगे, हमको क्या तुल्यकालिक गति निकाल लिए हैं, अब हम प्रतिशत लोड निकालेंगे। प्रतिशत लोड, प्रतिशत लोड निकालना है। प्रतिशत लोड का सूत्र जैसा कि हम जानते हैं क्या होता है, S equal to N S minus N R अपांक एन एस इंटू सौ, ये होता है प्रतिशत निकालने का सूत्र। तो अब <clears throat> अब जैसा कि हम निकाली हैं, जैसे कि हम निकाले हैं 750, 750 निकाले हैं, हमारा ये क्या है तुल्यकालिक गति, एन एस हमारा क्या है तुल्यकालिक गति। तो लिखते कैसे हैं इसको देख लीजिए, 750 ब्रैकेट माइनस 720 गुणे सौ अपांक अपांक 750, यही ना हो रहा भाई। अब इसमें से माइनस करेंगे कितना आएगा, इसकल टू कर लेते हैं, जब इसमें से इतना घटाएंगे तो कितना आएगा, गुणे सौ अपांक सात सौ पचास, ये से ये हमारा कट गया, तो पच्चीस एक के पच्चीस एक पच्चीस तीन कितना होता है, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन तीन ये कट गया, बराबर कितना आ गया हमारा चार परसेंट आ गया। हमारा क्या चार परसेंट आ गया, क्या प्रतिशत स्लिप लोड हमारा कितना है चार परसेंट, ठीक है। अब तीसरा जैसा पूछ रहा था प्रतिशत स्लिप स्टार्टिंग के समय कितना होगा, एक चीज़ आप जान लीजिए कि स्टार्टिंग के समय जो हमारा रोटर गति होता है वह शून्य होता है। स्टार्टिंग के समय जो रोटर गति होती है वह हमारा क्या शून्य होता है। फिर से मैं लिख देता हूँ, तीसरा है स्टार्टिंग के समय जो रोटर गति होता है हमारा, स्टार्टिंग के समय रोटर गति शून्य होती है। जब स्टार्ट होता, स्टार्ट होने वाला होता है तो आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ हो, जब कहीं से जाना हमको है, जैसे मान लीजिए कि ये हम खड़े हैं, हमको यहाँ से जाना, तो यहाँ से हमारी जो गति है यहाँ तो शून्य है ना भाई, उसके बाद फिर बढ़ेंगे तो हमारा रोटर बढ़ेगा। तो उसी प्रकार से स्टार्टिंग के समय जो रोटर गति होती है वह हमारा शून्य होती है। इस पर भी निकाल लेते हैं, की फ्रीक्वेंसी कितने लोड पर है, ठीक है, स्लिप स्टार्टिंग के समय कितने लोड पर है, ये हम ज्ञात कर लेते हैं। इस पर देख लीजिए 700, इसी पे सेम क्वेश्चन यही है, बस इस पे हम लिख देते हैं यहाँ, मान लेते हैं क्या जीरो बस, क्योंकि स्टार्टिंग के गति स्टार्टिंग के समय पूछ लिया ना भाई, गुणे सौ सात सौ पचास। अब इसको हम करेंगे तो सात सौ पचास गुणे सौ अपांग सात सौ पचास, ये ये हमारा कट गया बराबर सौ प्रतिशत, ये हमारा आ गया। अब हमारा चौथा आता है इसमें, इसी में चौथा जो पूछ रहा था कि रोटर की फ्रीक्वेंसी लोड पर कितना होगी, रोटर की फ्रीक्वेंसी लोड पर इसका सूत्र होता है F S equal to S गुणे एफ। एफ हमारा क्या है फ्रीक्वेंसी और एस क्या है अंशीय शिल्प, ठीक है। तो अब इसको लिखेंगे फोर, अंशीय शिल्प हमारा कितना आया था फोर परसेंट आया था, ठीक है, फोर गुणे फिफ्टी, फिफ्टी हर्ट्ज है ना फ्रीक्वेंसी, अपांक एक हज़ार कर देंगे क्योंकि हमको हर्ट्ज में ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको करेंगे पाँच चौका बीस, पाँच चौका बीस यानी कि दो सौ अपांक एक हज़ार, यानी कि दो हर्ट्ज हमारी, दो हर्ट्ज हमारा क्या ये आया, क्या आया रोटर की फ्रीक्वेंसी लोड पर जब रहेगी तो ये कितना आएगा दो हर्ट्ज आएगा, ठीक है। अब इसका लास्ट हम देंगे स्टार्टिंग के समय जो रोटर की फ्रीक्वेंसी होती है वो कितना होती है। क्वेश्चन में आपको एक बार और दिखाऊंगा, नहीं तो आपको बहुत कंफ्यूजन हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग के समय रोटर की फ्रीक्वेंसी, रोटर की फ्रीक्वेंसी इक्वल टू होता है stator, stator frequency, stator frequency equal to supply frequency. Starting के समय जो रोटर की फ्रीक्वेंसी होती है उसका इक्वल टू यानी कि स्टेटर की फ्रीक्वेंसी और सप्लाई की फ्रीक्वेंसी सब एक जैसी होती है। तो इसका कितना फ्रीक्वेंसी हो जाएगा हमारा, कितना 50 हर्ट्ज की जो फ्रीक्वेंसी है वो रहेगी, ठीक है।
जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे इंडिया में 50 हर्ट्ज पे काम हो रहा था तो 50 हर्ट्ज हमारी फ्रीक्वेंसी होती है। जैसे हमारा एनटीपीसी प्लांट होगा यहाँ भी 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होगी, ठीक है। और अगर अमेरिका की बात की जाए, अमेरिका में कुछ अलग स्टैंडर्ड है, और इसीलिए दोस्तों ये हमारा कुछ रहा। और मैं आपको एक बार क्वेश्चन एक बार फिर से मैं दिखा देना चाहता हूँ, नहीं तो आपके अंदर बहुत से डाउट होंगे और आपको समझ में भी काम आएगा। तो दोस्तों दिखा देता हूँ क्वेश्चन में। दोस्तों जैसा कि क्वेश्चन में दिया था, यदि एक 400 वोल्ट है, थ्री फेज आठ पोल और 50 हर्ट्ज स्क्वायरल केज मोटर की पूर्ण लोड पर घूर्णीय गति 720 आरपीएम हो तो ज्ञात कीजिए मोटर की तुल्यांकी गति, ज्ञात कीजिए कि तुल्यांकी गति कितना होगा प्रति, तो ज्ञात कीजिए प्रतिशत शिल्प लोड कितना होगा, प्रतिशत शिल्प स्टार्टिंग के समय कितना होगा, रोटर की फ्रीक्वेंसी लोड पर कितना होगा और रोटर फ्रीक्वेंसी स्टार्टिंग के समय कितना होगा। तो दोस्तों ये सारा डाउट मैं आपका क्लियर कर दिया हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट होता है और तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, जान सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इस प्रकार से लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं, इस प्रकार से समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो। दोस्तों इसके आगे और भी कुछ डिटेल्स पढ़ेंगे इस चैप्टर के माध्यम से, उसके बाद और इसका लास्ट में ऑब्जेक्टिव बताऊंगा और जो क्वेश्चंस होंगे उसका आंसर सॉल्व करके दूंगा। अभी इसमें कई उद-, ऐसे उदाहरण है जो कि हमको ज्ञात करना सीखना होगा, जैसे रोटर त्राम क्षति कैसे ज्ञात करते हैं, कॉपर हमारा कितना लॉस होता है ये कैसे ज्ञात करते हैं। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा चाहता हूँ। ओके, ऑल द बेस्ट साथियों। लेकिन मेरे आपसे तहे दिल से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं और साथ ही में आप सुझाव भी दे सकते हैं कि हमको कम समझ में आया, हमको नहीं समझ में आया, हमको क्यों नहीं समझ में आया, इसके बारे में भी बता सकते हैं। मैं समझा नहीं पाया, लेकिन मैं कोशिश यही करता हूँ कि आपको बेहतर समझाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप इसके बारे में मुझे राय देंगे तो मैं अच्छे से समझ सकता हूँ। ऑल द बेस्ट साथ, ओके, ऑल द बेस्ट साथी।